तो बच्चो आज हम पढ़ेंगे movements in animals, animals का movement के बारे में हम पढ़ेंगे, okay, animals move from place to place to look for food, बच्चो, animals एक जगह से दुसरे जगह क्यों जाते हैं, animals movement क्यों करते हैं, फूर के लिए करते हैं, किसलिए करते हैं, फूर, खाना के लिए करते हैं, एक जगह से दुसरे जगह खाना ढूणने के लिए जाते हैं, फूर सार्चिंग के लिए जाते हैं, okay, to protect themselves from enemy to find shelter, बच्चो और क्या करते हैं, enemy से उनको प्रोटेट करने के लिए shelter find out करते हैं, shelter को ढूणते हैं, जहाँ हो चूप सकेंगे, जहाँ हो सेप्टी में रह सकेंगे, ओके, तो खाना के लिए, फूर के लिए क्या करते हैं, एक जगह से दुसरे जगह जाते हैं, और enemy से खुद को बचाने के लिए, प्रोटेक करने के लिए क्या करते हैं, shelter ढूणते हैं, find out करते हैं, okay, animals have different organs to move, बच्चो, animals का different organ होता है, जैसे, ओर organ के मदद से हो क्या करते है moving करते हैं, move करते हैं, okay, animal का different organ होता है, और organ से हो क्या करते हैं, organ को use करके हो move करते हैं, okay, तो फास बच्चो देखो, land animals, फास रम पढ़ेंगे land animal के बारे में, तो land animal क्या है, देखो, most land animal like cow, dog, crocodile, lizard have poor limbs, to move, बच्चो, कुछ animals होते हैं, जैसे cow, dog, decidan, crocodile, lizard, यह है सब land animal, okay, इसब land में रहते हैं, इसको land animal कहते हैं, कुछ animal है, जैसे cow, dog, crocodile, lizard, इनके poor limbs होते हैं, मतलrint फूर पेर होते हैं, okay, four limbs होते हैं, इसके जाए से हो move करते हैं, तो ये एनिमल का four limbs होता है जिससे हो move कर पाते हैं ये क्या करते हैं चारों के चारों लीम्स को moving के लिए use करते हैं ये याद रखना ये जो animals हैं land animals, cow, dog, crocodile, lizard इनका चार four limbs होता है वो क्या करते हैं moving में four limbs को use करते हैं चारों लीम्स को use करके move करते हैं जिससे के काव या दखो इसका पोर लिम्स है, डॉक का, दीजाड का देखो पोर लिम्स है, और क्रोकोडाइल का भी पोर लिम्स है, तो यह क्या करते हैं, चारो के चारो लिम्स को यूज करके move करते हैं, उसके बाद बच्चो रेप्टाइल्स, क्राल ओन दियार सोड लिम्स, बच्चो रेप्टाइल का बहुत छोटा लिम्स होता है, स्नेक डू नोट है लेक, बच्चो साब का लेक नहीं होता है, साब का पेर नहीं होता है, बच्चो रेप्टाइल्स, बच्चो कीशे मुव करता है, उसके बड़ी में एक प्लेट होता है, उसके बज़े से वो मुव करता है, उसके आधे पढ़ेंगे आर्थ वर्म, आर्थ वर्म कैसे मूब करता है देखो, आर्थ वर्म have segmented body, which they can extend and contract, इतनावल देखो, आर्थ वर्म का, उनका body segment body होता है, उसके वज़े से वो आराम से मूब कर पाते हैं, कर पाते हैं और आराम से इजीली मुविंग कर पाते हैं जिसे आंट ग्रासाफ और बॉटरफलाई यह है इनका क्या होता है बोड़ी सेग्मेंटेड होता है जो की एक्सेन और कॉंटर कर पाता है उसके बाद इनसेक्ट बचो जिसे आंट ग्रासाफ और बॉटरफलाई यह कुछ इनसेक्ट है देखो इनसेक्ट है जिसका विंग्स होता है जिसके बज़े से वो उड़ पाते हैं इनसेक्ट का विंग्स होता है जिसके ग्रासाफ और बॉटरफलाई इसलिए वो उड़ पाते हैं ओके